सभी दोस्तों को राम राम। CHANAKYA NITI यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो आज अपन बात करांगे भाई हरियाणा ग्रुप डी की अपडेट पे। आपके जो मैसेज मेरे पास ज़्यादा एक टॉपिक पर आए वो हरियाणा ग्रुप डी पे हैं भाई। मैंने आपको पहले ही बोला हुआ है, अगर आपके एक टॉपिक पे ज़्यादा मैसेज आते हैं तो मैं आपके लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो उसी टॉपिक पे वीडियो लेके आ गया हूँ दोस्तों, जो आपकी डिमांड थी। तो हरियाणा ग्रुप डी पे भाई बच्चों की डिमांड थी और ये सवाल थे कि सर 2nd लिस्ट कब आएगी, वेटिंग कब लगेगी और कितनी हरियाणा ग्रुप डी में वेटिंग लग सकती है। भाई सारी की सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो जो साथी पहली बार चैनल पर आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पीछे की जानकारी भाई आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम फालतू चीज़ें शेयर नहीं करते, जो हमारे काम की बात होती है सिर्फ वही की जाती है। तो नीचे आपको टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके ऑथेंटिक सवाल आते हैं वो डिस्कशन में ज़रूर शामिल करते हैं। कोई भी आपका सवाल है ज़रूर पूछिए। तो दोस्तों बिना देरी के मुद्दे की बात करते हैं, हरियाणा ग्रुप डी की 2nd लिस्ट कब आएगी। देखो दोस्तों, एक तो आपका जो हरियाणा ग्रुप डी का फाइनल रिजल्ट आया वो किस तरीके से आया आप सभी को पता ही है भाई। सभी बच्चे लगभग इसमें निराश ही थे कि हरियाणा ग्रुप डी की जो कट ऑफ गई है कितने पे गई है। लेकिन दोस्तों निराश मत होना, क्योंकि हरियाणा ग्रुप डी की 2nd लिस्ट भी आएगी, वेटिंग भी आएगी और कितनी वेटिंग आएगी सारी की सारी चीज़ों पे डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों हरियाणा ग्रुप डी के लिए पोर्टल कब ओपन होगा, बार बार ये भी सवाल बच्चे पूछ रहे हैं कि हरियाणा ग्रुप डी का पोर्टल कब ओपन होगा। तो हरियाणा ग्रुप डी का वही पोर्टल है जो आपका जल्दी ओपन हो जाएगा। कितना जल्दी, 22 या शायद 23 तारीख को आपका 5 नंबर दोबारा से जो केस है मैटर वो ओपन कर दिया 5 नंबर वाला। भाई हरियाणा सरकार तो चाह रही है कि ये मामला जल्दी से निमड़े, यानी जल्दी से निपट जाए। अगर ये फैसला जल्दी से हो जाता है तो आपकी टीजीटी भर्ती, ग्रुप डी की भर्ती पे जल्दी से काम शुरू हो जाएगा। और काम शुरू हो गया तो समझिए भर्ती क्लियर हो जाएंगी। और क्लियर कब तक होंगी, कब तक आपकी 2nd लिस्ट आएगी, कब तक वेटिंग लगेगी। एक तो आपकी जो 5 नंबर वाली बात है, ये आपकी ग्रुप सी की भर्ती को भी रोके हुए है, क्योंकि उसमें जो आपके 2.5 नंबर आपको मिलते हैं, ठीक है ना, ये सोशो इकोनॉमिक का जो आपका क्राइटेरिया है। और भाई ग्रुप डी में भी लगभग 2500 प्लस बच्चे हैं जो 5 नंबर की वजह से अपना इंतज़ार कर रहे हैं। और वेटिंग का तो भाई सभी इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि कट ऑफ इतने पे गई हुई है। अब ये सोच रहे हैं कि हमारा वेटिंग में नाम आ जाए, कितने पे भाई कट ऑफ जा सकती है। ईमानदारी से कट ऑफ का जो आपका स्कोर है भाई, आपका कितना स्कोर बना है बताइए, ठीक है ना। एक अंदाज़ा से हमने आपको पहले बताया हुआ है, अगर आपके नए कमेंट हमारे पास मिले तो एक आंकलन आगे भी लगा देंगे भाई, ठीक है। तो ग्रुप डी की 2nd लिस्ट कब आएगी दोस्तों, पोर्टल भी जल्दी ओपन हो जाएगा। जिस दिन ये 5 नंबर का ये फैसला आ जाएगा उसी दिन से आपको दो तीन दिन के अंदर 2nd लिस्ट देखने को मिलेगी। पोर्टल ओपन हो जाएगा, 2nd लिस्ट देखने को मिलेगी। आपका पोर्टल ओपन होने के बाद सैलरी भाई ज्वाइनिंग के समय से आपकी शुरू हो जाती है, दिक्कत नहीं है, कोई पोर्टल में फॉल्ट नहीं है, भाई पोर्टल तैयार है। सिर्फ पाँच नंबर का जो मैटर है इस कारण से आपका मामला अटका हुआ है, ठीक है ना। कोर्ट के अंदर लगभग सरकार अगर चाहे तो ये मामला कभी का ना वो हो जाता, निपट जाता, लेकिन ये फैसला भाई जल्दी उम्मीद करते आ जाएगा, क्योंकि ये लगभग आचार संहिता के बाद तो सारा का सारा मामला गया। क्योंकि 2nd लिस्ट जो आपकी आने वाली है वो आपकी पोर्टल ओपन होने के दो तीन दिन बाद आ जाएगी। लेकिन वेटिंग कब आएगी? वेटिंग दोस्तों आपकी आ जाएगी लगभग 2nd लिस्ट आने के बाद, साथ में ही आपकी वेटिंग और साथ में ही आपको रिवाइज रिजल्ट, ठीक है ना, सारा का सारा मामला देखने को मिलेगा। और कितनी आपकी वेटिंग लग सकती है, कितनी आपकी वेटिंग लग सकती है, ये भी एक सवाल है ना। तो दोस्तों आपकी वेटिंग कितनी लग सकती है, आप कमेंट बॉक्स में अपना भाई एक आंकलन सा बताइए, फिर मैं आपको बताऊंगा मेरे अकॉर्डिंग आपकी वेटिंग कितनी आ सकती है। दोस्तों हरियाणा ग्रुप डी की जो 2nd लिस्ट है, आपकी पहली लिस्ट यानी जो फाइनल रिजल्ट आया, कट ऑफ काफ़ी आई गई है। अगर ये भर्ती ग्रुप छप्पन और सत्तावन की, अब कई बच्चे पूछ रहे हैं सर ग्रुप छप्पन सत्तावन का रिजल्ट सौ में से आएगा या जो आपका एग्जाम लेवल था उसी में से आपका स्कोर तैयार किया जाएगा। अब कुछ साथी कह रहे हैं कि सर इकतालीस क्वेश्चन रिपीट थे, उनको हटा के, यानी इकतालीस क्वेश्चनों को हटा के जो फाइनल बचता है स्कोर उसमें से रिजल्ट निकाला जाएगा। भाई ऐसे भी आ सकता है, ठीक है ना। फाइनल भाई आपका जैसे इकतालीस क्वेश्चन रिपीट थे वो सभी के कट हो जाएंगे, बाकी बचे हुए क्वेश्चनों में से आपका जो फाइनल स्कोर है उसमें से कट ऑफ तैयार की जाए, ऐसा हो सकता है, ठीक है ना। फाइनली वैसे हम एक आंकलन कर रहे हैं, कई बच्चे ये बोल रहे हैं, मैं उन्हीं की बात बता रहा हूँ, ठीक है ना, क्योंकि मैं ज्यों तो आपके जो मुद्दे यहाँ पे रखता हूँ, ठीक है ना, मेरे पास से मैं कोई बात नहीं बनाता, मैं पूरा एनालाइज करके आपकी बात यहाँ पे रखता हूँ। भाई ऐसा हो सकता है इकतालीस क्वेश्चन आपके कट हो गए, जो बाकी क्वेश्चन बचते हैं वो रिपीट नहीं है, उन्हीं में से आपका फाइनल स्कोर तैयार किया जाए, फाइनल लिस्ट आपकी लगाई जाए। ये भी दोस्तों पाँच नंबर पे निर्भर है, क्योंकि इसमें भी आपको सोशो इकोनॉमिक के नंबर मिलते हैं जब तक ये फाइनल फैसला नहीं आ जाता, ठीक है ना, ये फाइनल केस नहीं हो जाता तब तक आपका यही पेंडिंग रहेगा, ग्रुप छप्पन वाला और सत्तावन वाला भी। भाई इसमें जो कट ऑफ है वो कितने पे जाएगी, अब कुछ साथी पूछ रहे हैं सर मेरे तो उनसठ नंबर हैं। भाई उनसठ नंबर किस तरीके से ये तो हमें पता नहीं, आपने इकतालीस क्वेश्चन भी तो रिपीटेड किए हुए ना, तो वो आप ही जानते हैं भाई।
लेकिन फाइनली भाई आपका पाँच नंबर के बाद ही ग्रुप छप्पन सत्तावन टीजीटी भर्ती और जो आपके ढाई हज़ार प्लस बंदे यानी जो बच्चे बचते हैं ग्रुप डी के अंदर भाई, जिनका अभी तक रिजल्ट नहीं आया, उनका भी आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा पाँच नंबर वाला केस हल होते ही। अब बात आती है पाँच नंबर मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। भाई देखो, मेरे अकॉर्डिंग अगर मैं मानता हूँ कि पाँच नंबर मिलने चाहिए या नहीं मिलने चाहिए। देखो भाई, मैं पर्सनली कोर्ट पे सवाल नहीं उठाता, मैं हरियाणा सरकार पे सवाल नहीं उठाता, लेकिन एक बात ज़रूर कहता हूँ, एक गरीब का बच्चा भाई जिसको ज़रूरत है कि नौकरी मुझे चाहिए, उसको हरियाणा सरकार पाँच नंबर दे तो कोई खोट भी नहीं है भाई। उसकी सही तरीके से वेरिफिकेशन कीजिए भाई, वो फैमिली के अंदर भाई उसको गरीब है, उसको मिलना हक है, ये सारी की सारी चीज़ें देखनी चाहिए भाई। मिलने का हक है ना, तो उसको देने चाहिए। नहीं सही तरीके से वेरिफिकेशन करके भाई पाँच नंबर किसी को सहारा लगे, अगर उसकी कट ऑफ भाई उसके बहत्तर तिहत्तर नंबर है, सतहत्तर पे फाइनल कट ऑफ है, तो उसका नाम आ जाएगा बेचारे को। ग्रुप डी में ही तो लगना है। मैं तो चाहता हूँ भाई जायज़ नंबर अगर किसी को मिले तो सही तरीके से मिले भाई पाँच नंबर। ये नहीं कह रहा कि भाई कोर्ट पाँच नंबर कट करे, अगर कट करना ही है चलो भाई वो किस तरीके से कट करे, हरियाणा सरकार वेरिफिकेशन नहीं करेगी तो कोर्ट अपना फाइनली डिसीजन कुछ तो देगा ही, पक्ष में दे या विपक्ष में दे, इस पर तो हम सवाल नहीं उठाते। लेकिन एक जायज़ बच्चे को मिले सही तरीके से वेरिफिकेशन करके, एक गरीब का हक भाई जो बच्चे को कि हाँ मेरे को पाँच नंबर की सहायता मिल जाए तो मैं नौकरी लग सकता हूँ, बाद में उसको अफसोस न हो कि मुझे पाँच नंबर नहीं मिले, मैं इस कारण से हरियाणा सरकार के अंदर या हरियाणा में नौकरी नहीं लग पाया। उसके अंदर भाई हरियाणा सरकार के प्रति भी एक पॉइंट न जाए और अपने आप में भी वो दुखी न हो। तो ये बहुत से सवाल हैं भाई हरियाणा के अंदर पाँच नंबर वाला जो केस है, एक सही तरीके से वेरिफिकेशन की जानी चाहिए भाई। आपकी साथ में ही 2nd लिस्ट आ जाएगी पोर्टल ओपन होने के बाद, और आपकी साथ में ही वेटिंग लगेगी। मेरे अकॉर्डिंग भाई अगर मैं बात करूं आपकी वेटिंग कितनी लग सकती है, तो दोस्तों दो से तीन आपकी वेटिंग आएंगी। और ये कब तक लगेंगी भाई, दो से तीन वेटिंग आपकी लग सकती है मेरे अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। आपके अकॉर्डिंग आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो आपके सवाल हैं दोस्तों वो यहाँ पे लिए जाते हैं, फालतू चीज़ें हम डिस्कस भी नहीं करते, ठीक है ना। आपके ऑथेंटिक सवाल नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं भाई। दो से तीन आपकी वेटिंग लग सकती है, और ये जो आपकी वेटिंग लगेंगी भाई विधानसभा चुनाव तक, विधानसभा चुनाव तक आपकी वेटिंग लगेंगी, ठीक है ना। ऐसा मेरा मानना है और जहाँ तक मुझे जानकारी मिली है दोस्तों, मैं आपके साथ ये जानकारी साझा कर रहा हूँ। दो से तीन आपकी वेटिंग आ सकती है और जल्दी आपकी जो पाँच नंबर का जो केस है, शायद बाईस या तेईस कोई आपका फाइनल जो डिसीजन आ जाए, जो इसमें तारीख मिली आपको, तो भाई आपका सोने पे सुहागा हो जाएगा। पोर्टल ओपन होने के बाद 2nd लिस्ट, साथ में आपकी दो तीन दिन के बाद वेटिंग लिस्ट आ जाएगी। और वेटिंग लिस्ट मीन्स आपका जो सारा का सारा डाटा रिवाइज और आपकी जो वेटिंग आगे कितनी लगेंगी, सारी की सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। कट ऑफ का स्कोर भाई आप भी ईमानदारी से बताइए, आप कितने पीछे हैं फाइनल लिस्ट में आने में, आपका कितना कम स्कोर रहा और आपका वेटिंग में आ सकता है या नहीं, नहीं आ सकता। हमने आपको कई बार बताया भी हुआ दोस्तों, क्योंकि एक आकलन करके हम आपको बता सकते हैं। दोबारा भी भाई आप कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर बता सकते हैं नीचे, ठीक है ना। टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों इतनी जानकारी देनी थी, मिलेंगे नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।